अगर आपके मन में भी है सवाल तो हम देंगे उनका जवाब, चाहे वह कोरोना की वैक्सीन को लेकर आपके मन में सवाल हो या फिर कुवैत में आने को लेकर। हमारे हैं Singh Media CHANNEL पर लाइव विद मोहम्मद शरीफ शुक्रवार के दिन दोपहर को दो बजे, देखना मत भूलिएगा। लाइव विद मोहम्मद शरीफ शुक्रवार के दिन दोपहर के दो बजे सिर्फ Singh Media CHANNEL पर। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं Singh Media CHANNEL, आपका होस्ट एंड दोस्त एक बार फिर आ चुका है आपके बीच में लेकर आज की मुख्य खबरें। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें व बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इकतीस साल की लड़की की लाश मिली लटकी हुई कमरे में। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आज अल जहरा एरिया के अंदर एक घर में काम करने वाली फिलिपिनो लड़की जो कि कुवैती घर पर काम करती थी, जिसके पास खादिम वीजा था, उसकी लाश कमरे में लटकी हुई मिली। जब कुवैती द्वारा यह कॉल पुलिस को किया गया तो पुलिस ने आकर उनकी डेड बॉडी को उतारा व फोरेंसिक डिपार्टमेंट को वह लाश दे दी गई। अभी लाश सौंपने के बाद जो भी डिसीजन देखने को मिलेगा हम अपने दर्शकों को जरूर बताएंगे। कुवैत के फॉरेन मिनिस्टर इंडिया दौरे पर। जी हां, आपको मैं बता दूं कि कुवैत के फॉरेन मिनिस्टर इंडिया के अंदर कल शाम को पहुंच गए थे। वह दो दिन के दौरे पर हैं। वहां पर आज मीटिंग के दौरान यह डिस्कस किया गया कि कुवैत के अंदर जितने भी लोग हैं वह जो लोग इंडिया में फंसे हुए हैं उनके रिलेशन के बारे में वह बिजनेस के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। जैसे ही कल फाइनल डिसीजन आएगा हम अपने दर्शकों को जरूर बताएंगे। वन लाख फोर्टी थाउजेंड लोग खो चुके हैं नौकरी। जी हां, एक लाख चालीस हजार लोग अभी तक कोरोना की वजह से कुवैत में अपनी नौकरी को खो चुके हैं। जिस दिन से भी कोरोना स्टार्ट हुआ है उस दिन से लेकर अगर अभी तक के आंकड़े की बात करें तो अनुमान लगाया गया कि एक लाख चालीस हजार लोग अभी तक कोरोना की वजह से अपनी नौकरी से हाथ धो चुके हैं। दुकानदारों का हल्ला बोल। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आज शुवैक के मार्केट के अंदर सारे दुकानदारों ने मिलकर और जितने भी कुवैत के अंदर मॉल्स के अंदर जिनकी दुकानें हैं उन द्वारा आज एक बहुत बड़ी आवाज उठाई गई है कि मार्केट के अंदर बिजनेस की कमी हो गई है, जिस दौरान उन्होंने गवर्नमेंट से दरखास्त की है कि कृपया कर्फ्यू के समय 10 घंटे किया जाए या फिर 8 घंटे किया जाए ताकि वह अपना बिजनेस प्रॉपर तरीके से कर सके। वही मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आपको क्या लगता है, आपकी राय क्या है कि कर्फ्यू का समय कितना होना चाहिए, कृपया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वहीं मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज के अध्यक्ष, जितनी भी कुवैत के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटी है उनके अध्यक्ष हैं फाहिद अल कासी, उनके द्वारा भी यह अपील की गई है कि कोरोना का जो अभी कोरोना की वजह से कर्फ्यू लगाया गया है उसके समय में तब्दीली की जाए। उनका कहना है कि शाम को कर्फ्यू 7 बजे स्टार्ट किया जाए व सुबह 5 बजे बंद किया जाए ताकि जाम में भी कमी हो सके और लोग अपना जो घर का कीमती सामान है, जो शॉपिंग का सामान है, वह घर का खाने पीने का सामान है, ताकि वह आसानी से खरीद सके। पीसीआर की लिस्ट हुई जारी। जी हां, मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आज गवर्नमेंट द्वारा पीसीआर की लिस्ट जारी कर दी गई है। हमने अपने दर्शकों को कल डिटेल में बताया था कि कैसे आप अपना पीसीआर के लिए आप कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल में देखना है तो कृपया हमारी कल की वीडियो को वॉच करें। वहीं मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आज जो इंडिया के अंदर आप इंडिया से अगर आना चाहते हैं तो 17 सिटीज को अप्रूवल मिली है। आप सिर्फ 17 सिटीज के अंदर ही जाकर जो मूना द्वारा अथराइज की गई हैं, सिर्फ आप वहीं जाकर अपना पीसीआर करवा सकते हैं। वहीं मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि वह पीसीआर सिर्फ 72 घंटे पहले होना चाहिए, ट्रैवल से 72 घंटे के भीतर होना चाहिए। अगर उससे ज्यादा होगा तो उसे अथराइज नहीं किया जाएगा। वहीं मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि जो 17 सिटीज गवर्नमेंट द्वारा ऐलान की गई है उनमें से आपको कुछ सिटीज के नाम मैं बता देता हूं, जैसे कि कानपुर है, बेंगलोर है, दिल्ली है, चेन्नई है, कोची है, कोलकाता है, मुंबई है, न्यू मुंबई है, हैदराबाद है, गोवा है। ये सिटीज मैंने आपको बता दी हैं, यही हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे ताकि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकें कि अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आप पंजाब के रहने वाले हैं तो आपको नियर दिल्ली पड़ता है, तो आप सिर्फ दिल्ली के ही ऑथराइज मुना हॉस्पिटल से जाकर आप कोरोना का टेस्ट करवा सकते हैं। यदि आप, आपका परिवार का कोई सदस्य है, वह आपका कोई दोस्त अगर दुबई के अंदर फंसा हुआ है जो कुवैत में आना चाहता है तो यह खबर जरूर देखिएगा। मैं अपने दर्शकों को जानकारी के लिए बता दूं कि जो भी लोग दुबई के अंदर फंसे हुए हैं, आज जो दुबई के अंदर इंडियन एम्बेसी है उस द्वारा एक बहुत ही बड़ा ऐलान किया गया है। मैं उदाहरण के लिए अपने दर्शकों को बता दूं कि अभी सिर्फ कुवैत के अंदर 20 नंबर वीजा को ही ओपन किया गया है जो कि खादिम वीजा है। 18 नंबर व 22 नंबर वीजा को ओपन नहीं किया गया है। जो लोग भी दुबई के अंदर रह रहे हैं वह जो 18 नंबर वीजा के हों वह 22 नंबर वीजा के हों, अगर आप दुबई में रहकर परेशान हो चुके हैं वह वापस आप अपनी कंट्री जाना चाहते हैं तो दुबई के अंदर जो इंडियन एम्बेसी है उस द्वारा एक बहुत बड़ा ऐलान यह किया गया है कि आप अपनी कंट्री फ्री में जा सकते हैं, आपको कोई चार्जेस नहीं देना होगा। सिर्फ आपको जो दुबई के अंदर इंडियन एम्बेसी है वहां जाकर एक फॉर्म भरना होगा कि आप इतने दिनों से यहां पर आए हैं और आप कुवैत की यात्रा करने के लिए आप यहां पर आकर रुके थे।
तो अभी कुवैत के अंदर कोरोना की वजह से वहां पर फ्लाइट्स ओपन नहीं की गई हैं। सिर्फ आपको ये फॉर्म्स भरना है, कुछ डिटेल्स भरनी है। आपको बहुत ही जल्द, उदाहरण के लिए मैं बता दूं कि एक और दो दिन के अंदर ही आपको टिकट मिल जाएगी, जिसका कोई भी चार्जेस आपको पे नहीं करना। आप अपनी कंट्री फ्री जा सकते हैं। यह कुवैत में रह रहे जो इंडियन एम्बेसी है उन द्वारा व जो दुबई की इंडियन एम्बेसी है, इनमें मीटिंग के दौरान यह फैसला लिया गया। अगर आपकी रेजिडेंसी है एक्सपायर, अगर आपकी सिविल आईडी एक्सपायर हो चुकी है और आप कुवैत के अंदर इलीगल रह रहे हैं तो यह खबर देखना ना भूलिएगा। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि आज मीटिंग के दौरान यह डिस्कस किया गया कि जो भी लोग यहां पर इलीगल रह रहे हैं उनको छः महीने के लिए, जो छः महीने से ज़्यादा जिनको नहीं हुए हैं, मात्र छः महीने के बीच में जो लोगों की रेजिडेंसी एक्सपायर हुई है उनको मौका दिया जाए कि वह अपनी कंट्री वापस जा सके। जैसे ही गवर्नमेंट द्वारा डिसीजन फाइनल किया जाएगा हम अपने दर्शकों को जरूर बताएंगे। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जैसे ही नई अपडेट आएगी हम अपने दर्शकों को बता दें। कोरोना केसेस की बात करें तो आज तेरह सौ चौरानवे नए मामले देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ, मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि 1394 केसेस आज कोरोना के मिले हैं। वहीं आज मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ द्वारा आठ मौतों की संख्या बताई जा रही है। मैं अपने दर्शकों को गुजारिश करता हूं कि कृपया आप अपने आसपास सफाई रखें व मास्क का प्रयोग करें, समय-समय पर सैनिटाइजर लगाएं ताकि आप कोरोना के केसेस से बचे रहें। ये थी आज की मुख्य खबरें। कल मिलते हैं नई खबरों के साथ। रखिए अपने आसपास सफाई ताकि कोरोना से आप बचे रहें। कल मिलते हैं नई खबरों के साथ। धन्यवाद।